नमस्कार, मैं हूँ दुर्गेश सिंह, आप देख रहे हैं Aaryaa News. बढ़ते हैं आगे की खबरों की ओर। यह खबर रायबरेली से है, जहाँ अमेठी जनपद की रहने वाली 20 साल की लड़की अपने पूरे परिवार के साथ रायबरेली मंदिर दर्शन करने गई थी, जहाँ मंदिर दर्शन के पहले वह घर वालों को नहाने की बात कहकर नदी की तरफ गई थी। काफी देर बीत जाने के बाद जब वो वापस नहीं आई तो परिजनों ने तलाश शुरू कर दी, लेकिन लड़की का अब तक कोई पता नहीं चला है। अगली खबर बदायूं से है, जहाँ विवाहिता की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई है। वहीं विवाहिता का शव फांसी के फंदे पर झूलता मिला और आरोप है कि ससुरालियों ने मायके पक्ष को बिना सूचना दिए शव का अंतिम संस्कार कर दिया और विवाहिता के रिश्तेदार पहुँचने पर उनके साथ मारपीट कर दी। पूरा मामला उघैती थाना क्षेत्र के शाहनगर परंपरागत गाँव का है, जहाँ एक विवाहिता की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई है। सूचना पर पहुँची पुलिस जाँच पड़ताल में जुट गई है। वहीं पुलिस का कहना है कि विवाहिता का शव फांसी के फंदे पर झूलता मिला है। विवाहिता के पति ने भी पांच साल पहले फांसी लगाकर आत्महत्या की थी। मारपीट के तहरीर आई कार्रवाई की जाएगी। खबर हरदोई से आ रही है, जहाँ जुआ खेलते हुए जुआरियों का वीडियो वायरल हुआ है। आपको बता दें कि पूरा मामला शाहबादा कोतवाली के ग्राम हैबतपुर का है, जहाँ रिटायर पुलिसकर्मी जुआ का फड़ चल रहा था, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। मिर्जापुर जनपद के जिगना अंतर्गत ग्राम सभा काशी सरपति तालाब की खुदाई में मिली कोटेदार द्वारा गरीबी को वितरण करने वाला नमक से भरी बोरी तो गाँव में मचा हड़कंप मच गया है। खबर मिलते ही मौके पर पहुँची ग्राम प्रधान के होश उड़ गए हैं और कहा कि पूरे प्रदेश में कोरोना काल के समय में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा तेल, दाल और नमक गरीब जनता को निःशुल्क वितरण कराया जा रहा है, जिसको कोटेदार के चलते कचरे के ढेर में फेंकवाया गया है, जिसकी यह तस्वीर देखी जा सकती है और गरीब का मारा जा रहा है। वहीं जब इसके बारे में जिला पूर्ति अधिकारी उमेश चंद्र से पूछा गया तो उनका कहना था कि अभी इसके बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं है और आपके माध्यम से पता चला है कि वही जिला पूर्ति अधिकारी उमेश चंद्र ने कहा कि इसकी जाँच किया जाएगा और दोषी पाए जाने पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। सवाल यह है कि मुख्यमंत्री के गरीब जनता को दिए जाने वाले नमक आखिर कचरे में क्यों फेंका गया और कसूरवार कौन है?
अगली खबर बदायूं से आ रही है कि जहाँ विवाहिता की गला रेत कर हत्या कर दी गई, वहीं बता दें कि पति ने ही अपने पति की हत्या कर दी है। बहरहाल सूचना मिलने पर पहुँची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। पीएम मोदी को गुजरात दंगों में मिली क्लीन चिट। सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को 2002 गुजरात दंगों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत चौसठ लोगों को विशेष जाँच दल की ओर से दिए गए क्लीन चिट को चुनौती देने वाली याचिका खारिज कर दी है, जिस पर केंद्र गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि मैंने मोदी जी को नजदीक से इस दर्द को झेलते हुए देखा है। अमित शाह ने आगे कहा कि गुजरात दंगों पर सुप्रीम कोर्ट में पीएम मोदी को क्लीन चिट मिलने पर कहा कि 18-19 साल की लड़ाई, देश का इतना बड़ा नेता एक शब्द बोले बगैर सभी दुखों को भगवान शंकर के विषपान की तरह गले में उतारकर सहन कर लड़ता रहा और आज जब अंत में सत्य सोने की तरह चमकता हुआ आ रहा है। उन्होंने आगे कहा कि सुप्रीम कोर्ट के सभी आरोपियों को खारिज किया है। आप कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने यह सिद्ध कर दिया है कि सभी आरोप राजनीतिक रूप से प्रेरित थे। वहीं अगली खबर महाराष्ट्र से शिवसेना नेता एकनाथ शिंदे की बगावत के बाद से राजनीति काफी गर्म हुई है। महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे एकनाथ शिंदे की इस लड़ाई के बीच अब महाराष्ट्र विधानसभा के उपाध्यक्ष आज शिवसेना के सोलह बागी विधायकों को नोटिस भेज सकते हैं। वहीं अब कहा जा रहा है कि एकनाथ शिंदे गुट महाराष्ट्र विधानसभा के उपाध्यक्ष के खिलाफ 22 जून को ही अविश्वास प्रस्ताव ला चुके हैं। ऐसे में जब तक इस पर चर्चा नहीं हो जाती तब तक विधानसभा उपाध्यक्ष कोई फैसला नहीं ले सकते। दरअसल मौजूदा आंकड़ों के मुताबिक इस वक्त सरकार के पास बहुमत नहीं है। अगर उपाध्यक्ष को लेकर चुनाव हुआ तो माना जा रहा है कि बीजेपी शिंदे गुट मिलकर अपना उपाध्यक्ष बना सकते हैं। विधानसभा उपाध्यक्ष पर सवाल उठाने की कड़ी में अब दो निर्दलीय विधायक ने भी चिट्ठी भेजकर कहा है कि उपाध्यक्ष के पास अधिकार ही नहीं है कार्रवाई करने की। वहीं भारतीय जनता पार्टी के बिहार प्रदेश अध्यक्ष संजय अग्रवाल और जेडीयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा के बीच सोशल मीडिया पर चल रहे आरोप प्रत्यारोप के बीच पुरानी सहयोगी रही विकासशील इंसान पार्टी की भी एंट्री हो गई है। संजय जायसवाल के एक पोस्ट का सवाल जवाब देते हुए मुकेश सहनी ने शनिवार को संजय जायसवाल पर हमला बोला। वीआईपी के प्रमुख और बिहार के पूर्व मंत्री मुकेश सहनी ने कहा है कि चिकित्सक की डिग्री राजनीति की निर्गुणता का प्रमाण नहीं हो सकता।
उन्होंने कहा कि कोई भी राजनीतिक दल या नेता अपनी मेहनत और जनता की स्वीकार्यता के बाद ही आगे बढ़ता है। लोकतंत्र में मर्यादा की बात कहने वाली, करने वाली भाजपा को पहले अपने गिरेबान में झांकना चाहिए। वही खबर पीजीआई चंडीगढ़ की विक्की टेक्नोलॉजी सेंटर और टेलीमेडिसिन विभागाध्यक्ष मोनू सिंह को अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स ऋषिकेश की नई निदेशक नियुक्त किया गया है। शुक्रवार को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने उनकी नियुक्ति का आदेश जारी कर दिया है। प्रो मीनू ने हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला से एमबीबीएस किया है। इसके बाद पीटर्सबर्ग विश्वविद्यालय अमेरिका से पीडियाट्रिक पल्मोनोलॉजी में फेलोशिप की। प्रो मीनू सिंह वर्तमान में पीजीआई चंडीगढ़ में पीडियाट्रिक्स पल्मोनोलॉजी सेंटर और टेलीमेडिसिन विभागाध्यक्ष के तौर पर काम कर रही हैं। बाल रोग अनुसंधान के क्षेत्र में प्रो मीनू सिंह का विशेष योगदान रहा है। उन्होंने खासकर टीबी, अस्थमा और सिस्टिक फाइब्रोसिस के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य किया है। उन्होंने टीबी के निदान के लिए किए गए कार्यों के लिए कई बार केंद्रीय और राज्य स्तर पर सम्मानित भी किया गया है। प्रो मीनू सिंह ने टीबी की पहचान और संक्रमण के निदान और उपचार के प्रोटोकॉल, दवाओं की पहचान और वैक्सीनेशन को लेकर विश्व स्वास्थ्य संगठन के साथ भी काम किया है। वह टीबी, अस्थमा, एलर्जी में बीसीजी टीकाकरण की भूमिका को लेकर आईसीएमआर का नेतृत्व करते हुए लगातार काम कर रही है। वहीं देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना की रफ्तार ने एक बार फिर टेंशन बढ़ा दी है। पिछले 24 घंटे में कोरोना से संक्रमण के 15,000 से अधिक नए मामले सामने आए हैं। देश में कोरोना की सुपर स्पीड के बीच एक्टिव केस की तादाद भी बढ़ती जा रही है। कोरोना के नए मामले में आई तेजी के साथ ही देश में एक्टिव केस की तादाद भी बढ़कर बानवे हजार के और करीब पहुँच गई है। देश में पिछले 24 घंटे में 15,940 नए मामले दर्ज किए गए हैं, जो कल की तुलना में 8.1% कम है। जिन पाँच राज्य, जिन पाँच राज्यों में कोरोना के केस दर्ज किए गए हैं उनमें 4,205 मामले महाराष्ट्र से हैं। इसके बाद केरल में 3,981 मामले हैं, दिल्ली में 1,447 मामले हैं, तमिलनाडु में हज-, 1,359 मामले हैं और वहीं कर्नाटक में 816 मामले सामने आए हैं। देश में मिले कुल मामलों में से चौहत्तर दशमलव शून्य आठ प्रतिशत एक नए मामले इन पाँच राज्यों में सामने आए हैं। कोरोना के नए केस मिलने के बाद देश में अब तक मिले संक्रमित की संख्या चार करोड़ तैंतीस लाख अठहत्तर हजार तीन सौ चौंतीस हो गई है।
देश के पूर्वोत्तर राज्य असम के कई जिलों में नदियों का जलस्तर खतरे के निशान से ऊपर बह रहा है। असम में बाढ़ के कारण शुक्रवार के दिन पैंतालीस दशमलव तीन चार लाख लोग प्रभावित रहे हैं। वहीं बीते 24 घंटे के दौरान असम में बाढ़ के कारण दस हजार लोगों की जान गई है, जिसके बाद अब इस साल असम में बाढ़ और भूस्खलन से मरने वालों का आंकड़ा 117 पर पहुंच गया है। बताया जा रहा है कि 100 लोग बाढ़ के प्रभाव के कारण और 17 लोगों की मौत भूस्खलन के कारण हुई है। फिलहाल राहत और बचाव के लिए राज्य में सेना के साथ ही पुलिस बल, राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल, एनडीआरएफ, एनडीआरएफ, अग्निशमन और आपातकालीन कर्मियों के जवानों समेत आपदा मित्र के वॉलंटियर्स लगातार मदद पहुंचा रहे हैं। यह सभी जिला प्रशासन की बचाव अभियान और राहत वितरण में मदद करते नजर आ रहे हैं। वहीं उत्तराखंड में मौसम शुष्क हो गया है। बीते तीन दिन से वर्षा का सिलसिला थमा हुआ है। ऐसे में तापमान भी बढ़ रहा है। मैदानी क्षेत्र में चटक धूप पसीने छुड़ा रही हैं। मौसम विभाग के अनुसार शनिवार भी प्रदेश में मौसम शुष्क रह सकता है, जबकि रविवार में मौसम के करवट बदलने के आसार हैं। इस दौरान कुमाऊं में भारी वर्षा की चेतावनी जारी है। शनिवार को भी मौसम के मिजाज में किसी प्रकार के परिवर्तन की उम्मीद नहीं है। ऐसे में तापमान में एक से दो डिग्री सेल्सियस वृद्धि हो सकती है। मौसम विज्ञान केंद्र के निदेशक विक्रम सिंह के अनुसार ताजा पश्चिमी विक्षोभ के उत्तराखंड में सक्रिय होने के चलते रविवार से वर्षा के आसार बन रहे हैं। वहीं देश की राजधानी दिल्ली समेत देश के कई हिस्सों में अगले कुछ दिनों में मानसून दस्तक दे सकता है। बता दें कि मौसम विभाग के मुताबिक 27 जून को दिल्ली में मानसून दस्तक देगा। वहीं मौसम विभाग ने आज कई राज्यों में बारिश की चेतावनी दी है और दिल्ली समेत उत्तर प्रदेश में आज बारिश बारिश के उम्मीद नहीं है। इसके अलावा मेघालय, केरल समेत कई राज्यों में अगले पांच दिनों तक बारिश की संभावना बनी है। वहां जहां मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली में आज न्यूनतम तापमान 24 डिग्री रह सकता है, तो वहीं अधिकतम तापमान 40 डिग्री तक जा सकता है। आगे खबरों के लिए देखते रहिए Aaryaa News. नमस्कार।